हेलो गाइज नमस्कार, मैं सुधाकर सिंह आप सभी सफलता की चाह रखने वाले शेष श्रेणियों का SudhakarSinghEducationHub YouTube परिवार में दिल खोलकर हार्दिक वंदन, अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। आप कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सारे लोग बेहतर होंगे और जहां भी होंगे, जैसे भी सिचुएशन में होंगे, आप अपनी पढ़ाई को लगातार एक स्मूथ वे में जारी किए होंगे। गाइज मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि जब आंखों में अरमान लिया, जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, फिर क्या आसान, फिर क्या आसान क्या मुश्किल, जब ठान लिया तो ठान लिया। कि रक्त बहा कर तुम श्रृंगार करो, कि रक्त बहा कर तुम श्रृंगार करो, खामोश यहाँ तलवार नहीं, और तुम वंशज हो राणा के, तुम वंशज हो राणा के, हार तो दोस्तों कतई बर्दाश्त नहीं। गाइस जैसा कि मैं आज आपको बताने वाला हूं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बोर्ड पर मेंशन है भा-, भारतीय संविधान सभा, अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि भारत में संविधान सभा का गठन क्यों किया गया, अर्थात इसे क्यों लाया गया। तो मैं अगर बात करूं कि भारतीय संविधान सभा को क्यों लाया गया, तो एक ऐसी कानून व्यवस्था भारत में लागू करनी थी जिससे देश को सही ढंग से चलाया जा सके।